स्वार्ना रखा प्राइबेट आईटे आईटे इस यूट्यूब चैनल में आपके आईगा फिर से बहुत बहुत स्वावत है इस वीडियो में हम लोग वेल्टिंग के क्लास को कंटिन्यू करते पर आगे बढ़ेंगे आज का टोपी आएगा हुटोंगा पोलारिटिंग्स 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 यानि कैसे फीड होता है जब हम लोग बात कर रहे हैं केथोड और एड़का ठीक है यह किधर से केथोड होगा किधर से अनोड होगा पोजिटिव और नेगेटिव किधर होगा कौन सीरे में पोजिटिव होगा कौन सीरे में नेगेटिव होगा यह हम लोग इसमें देखेंगे और इसको किधर किधर से कनेक्शन करेंगे यानि इलेक्ट्रोड जो होगा इलेक्ट्रोट को पुजिटिव में रखेंगे या नेगेटिव में रखेंगे वर्ट्पीस आता है उसका दूसरा चोर जो होगा वर्ट्पीस यानि जो आर्थ आर्थ का बात कर रहा है तो इधर नेगेटिव होगा क्या या इधर पुजिटिव होगा किधार negative होगा किधार positive होगा positive होगा यह सारा हम लोग इस video में देखेंगे वह यह polarity ठीक है तो चले शुरू करते हैं आज के लास तो DC welding machine जो होता है DC welding set welding set का हम लोग दो तीर प्रकार पुरे है ठीक है DC है DC welding welding machine या set ठीक है दोसरा क्या है DC, AC DC and AC दोनों combined रहेगा एक ही में ठीक है और दीरा क्या है AC AC welding set ठीक है यह जो टीरो है तो देखते हैं अकिर किस में किस पॉलर्टी में किस तरह से किदर से आपका जो कनेक्शन होगा वो कैसे कनेक्शन करेंगे पॉजेटिव को किदर रखेंगे नेगेटिव को किदर रखेंगे तो अगर सबसे पहले DC का उल्लोग बात करें ठीक है सबसे पहले उल्लोग अगर DC का बात करें तो DC welding set में जो होता है DC welding set में DC welding set में क्या होती है पोजिटिव सीरे पर अधिक ताप बनता है जो पोजिटिव सीरा होता है इधर पोजिटिव सीरे पर क्या होती है सबसे अधिक ताप बनती है पोजिटिव सीरे पर अधिक ताप बनती है ठीक है और नेगेटीव पर क्या होती है नेगेटीव पर कम ताप होती है कम ताप किसमें DC वर्डिंग मसीम है और इसी करण से DC सेट में क्या होती है के टीसु सेट में है, जब के रसेना के अरुबरिगु की सवर्फकर नांव詐र को जाता है. जब कैसा है, पतला नीधा है कि जुक्ता अमटा है, कितना स्रॉंग है, उसा अउस हिसाब से क्या करते हैं हम लोग DC के जो polarity है उस तरह से हम लोग चुनते हैं ठीक है किस तरह से चुनेंगे आगे हम लोग बिस्तिरी ग्रूप से जानेंगे डीसी में क्या होती है पोजिटिव सीरेपर क्या होती है कि अधीक बस्ति है तो अधीक तब को हनेगा तो क्या होगा जाना अधो ठीक है तो अगर टीनळा है तो हम जाना-धूप कि जघर रहा थे वह घ्यार तो क्या करेंगे उस समय हम पोलेट्री चेंज करके भी लगा सकते हैं नेगेटिब ताप पर भी कर सकते हैं कम ताप में ठीक है जो एसी वेटिक सेट होगा है उसमें क्या करेंगे पोलेट्री लगात है जो बदलने से कोई फाइदा नहीं है ठीक है कोई एसेट में कोई परवाव में पड़ेगा पोलेट्री चेंज में ठीक है पोलेट्री चेंज में करने से भी एसी वेटिक सेट में कोई फार्ट नहीं पड़ता है क्यों नहीं पड़ता है वह सारा चाहिए उन लोग आगे देखेंगे ठीक है तो यह था छोड़ा सा इंट्रेट्रक्शन आगे देखेंगे यह जो पॉलरेट्री चेंज में यह दो फरकार दीक है जूब पॉलरेट। यह दूदर्चन आगे देखेंगे अगे जा। नहीं कर देखेंगे देखेंगे बात दीक है तूबरेटा है यह दोवल्ग देखेंगे दोग लगे है दो प्रकार दो प्रकार कौन कुछ से पहला तो है पहला तो है स्टेक पोला है ठीक है ठीक है दूसरा है रिवर्स पोलारिटी तो स्टेक पोलारिटी और रिवर्स पोलारिटी यह स्टेक पोलारिटी क्या है और रिवर्स पोलारिटी क्या है सब से पाइटाएं के देखे हैं रूप स्ट्रेट पोला रिए इसको समझते हैं स्ट्रेट पोला रिए एक फीगर बनाएं के दाइग्राम बनाएं के उसके फिरूब रूप समझने के कुछिश्च करें लिए ठीक है तो इस डाइग्राम के द्वारा हम लोग देखेंगे इसको हम लोग हमने बनाए है यह वर्क वर्क पीस यह वर्क यहां पर है और यह है इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोड हो गया है इधर से नेगेटीव इधर से पोजिटीव यह स्ट्रेट पोलारिटी जो है इसमें जो वर्क पीस है जो वर्क पीस है वो पोजिटीव के साथ कनेक्ट किया जाता है पोजिटीव में हमेशा क्या होती है आप जानते हैं हम उत देखे कि पोजिटीव में जो भी जुड़ा हुआ रहेगा वर्क पीस है अगर तो वर्क पीस ज्यादा पिख लेगा ठीक है जब यह उसमा उत पन होगा इस गेप में जब इलेक्टरन फुलो होगा इलेक्टरन फुलो होगा उसके बाद यहां क्या होगा उसमा उत पन होगा उसमा के बज़े से यह दोनों पिखलने लगेगा ठीक है तो पोजिटीव वर्क पीस है यानि यह आर्थ वर्क पला इधर लगा हुआ रहा है तो क्या होगा क्या होगा यह ज़्यादा पिखलेगा यह ज़्यादा पिखलेगा मतलब इस जगह में क्या होगा ज़्यादा गलेगा ठीक है इलेक्टरोट को क्या थेयरता है इलेक्टरोट जो है उसको नेगेटिव में नेगटिव में, ठीक है, और काहिलिफंड को जो है, वर्ट्पिस को पोजिटिव में, रखराद, ठीक है, इसमें पूल ताफ जो होती है, जो प्रोटेल तेंपरचर होगी, वो 66 पर्षन जो है, वर्ट्पिस पर होगी, वर्ट्पिस के लिए होगी, क्यों, और बाकी जो हैंगी, 34 पर्षन ये इलेक्ट्रोट, पर ताफ होगी, खिक है, ये जो चीज़े है, 66 पर्षन जो है, वर्ट्पिस पर और 34 पर्षन पर ताफ होगी, इसमें क्या है, कि जो ईलेक्ट्रोट होगी, ईलेक्ट्रोट पर काम ताफ करने के बज़र से, ईलेक्ट्रोट आपको बचेगा, Electrode क्या होगा? कम खर्च होगा और Electrode क्योंकि कम फीग लेगा इसमें यह ज्यादा गरम होगा तो और इस ना करदा करूगा ते इसमें एक फाइदा है कि sinpharm क्यों जो है आप किस तरह से कर रहा है, अगर पीना मज़रा कर रहा है, ऐसा तातु कर रहा है कि वो इसमें अगर positive दे देंगे तो क्या होगा इतना जाधा आपका इतना जाधा ज़रेटी ताप मिल जाएगा तो क्या हो सकता है यह ज्ञाधा पिलेगा तो मोटा अगर मोटी परत वाला या उसके किस तरह से ही किस तरह बनाबट है उस वर्ट का वर्ट पीस का उसके इसाम से देना चाहिए नहीं तो यह पिगल के छेट-छेट-छेट हो जाता है इसलिए जब आप वेल्डिंग करते हैं तो पोलरिटी अगर चेंज किया नहीं है अगर पोजिटिव है इस्ट्रेट पोलरिटी में चुकी पोजिटिव जो होती है वो वर्कपीस को दिया जाता है और नेगटीव पला इलेक्ट्रोट को दिया जाता है तो यह बिग लेगा यह ज्यादा बिगलेगा यह ज्यादा पिगलने से क्या हो जाती है यह चेट अपर में आप देखिए गा ऐसा कुछ वेल्डिंग में यह कट चाट जाता है और इस में मान लेजिए अगर तीना है बज कि यह यह पोजिटिव है कि इना यह पीख आ ना कि इसको जाद आ कि आपको उस बाक्त-ाना लोतुपीमेस करना है ऐए यह जो इसका कुछन नहीं में चीब करता सकत्य है हुढ कि यह स्ट्रेट रात बंसने का ures ट्रोट की हो जाएगी और जो पोजिटीब सुर्सेस होगी हो वाद की हो जाएगी ठीक है चलिए नेक्स्ट देखते हैं दूसरा जो पाठ है भाग है पोलरिटी का वे है दूसरा जो है वो है रिवर्स क्या है रिवर्स पोलरिटी ठीक है रिवर्स पोलरिटी जो रिवर्स पोलरिटी है रिवर्स पोलरिटी जो है उसमें क्या होगी यह चेर्व जाता है ठीक है इलेक्ट्रोड को पोजिटीव दिया जाता है और इसको नेगटिव दिया जाता है इसको वोर्क्रीश को छिए है यह है यह विडी किर्ट तो यह Köहँ होती है इलेक्टरोड को,शिटिब दी लेक्ट्रोड को मिलती है और बचाएं जो मिला है ठीक है वो वनपीस को मिलती है इस कारण से इलेक्ट्रोड ज्यादा प्रिगती है क्या होती है इस कारण से यह ज़्यादा प्रिगती है को इलेक्ट्रोड ठीक है ज़्यादा प्रिगता है इसी इसरी बटैंडरे जिए इसे इ pacegर को एथ से प्रिगती है ज्यादा घथ को एजए अलूमिनियूम हो गया, टीना हो गया, जो बत्त कमजोर धातूर या पतली चादर हो गी, उसको वर्डिंग क्या दाता है, ठीक है, एक फिर से, सेट में जो आपका इलेक्ट्रोड रहता है, केवल की तरफ से, एलेक्ट्रोड को क्या मिलेगा, पोजिटिव मिलेगा, क्यों पोजिटिव देना है, चुकि ये रिवर्स पोलरिटी है, पोजिटिव इसलिए एलेक्ट्रोड को देना है, चुकि इसको ज्यादा पिख़ाना है, इसको एलेक्ट्रोड को ज्यादा पिखलाना है, कैसे ज्याद उसमाहत्पन होगी ज्यादा टीट होगी और नेगटीव में कम तो एलुमिनियम या टीन के जो ज्यादर होगा प्लेट्स होगे सब्सक्राठाइब प्लेट्स होगे उसमें क्या होगा आपका चुकी वह अल्रेडी पंचॐ रखे है और स्ट्रेट्ट वाण जेंगे या वर्लडिंग के लिए करेंगे से ज्यादा नुक्सार होगा ज्यादा पिखल जाएगा क्या वह अप्पीश नहीं पिखाल नालटी नामे वह वर्लडिंग करना पेष जाए बंगा दिया जाता है इसलिए क्या करना है इलेक्ट्रोड के तरफ पोजिटीव रिवार्स में रखना है तो वीडियो ने श्री के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते है नेक्स वीडियो में